हेलो स्टूडेंट्स, मैं पीयूष राजपूत और आपका अपना चैनल piyush coaching classes। जैसे बच्चों हमारी casestudy क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है और अपने चैप्टर determinants के पैसेज को कर रहे थे, उसी को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं पैसेज नंबर 15 क्या कहता है। कह each triangular face of pyramid of peace in Kazakhstan is made of 25 smaller equilateral triangle as shown in figure. Using the above information and concept of determinants, answer the following question. If the vertices of one of the smaller equilateral triangle are इतना, ठीक है बच्चों, हमें क्या दिए हुए हैं, तीनों के कोऑर्डिनेट गिवन है। ठीक है भाई, हमारे पास जो कोऑर्डिनेट हैं तीनों के गिवन है ट्रायंगल के। चलो तो सबसे पहले हम लिखते हैं फॉर्मूला। हमें पता है कि एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल आपका है modulus half of determinant x one y one one, x two y two one, x three y three one. ठीक है बच्चों, अगर हमें तीनों कोऑर्डिनेट गिवन है तो हम क्या निकाल सकते हैं, हम उसके मदद से एरिया ऑफ ट्रायंगल को निकाल सकते हैं। ठीक है भाई, चलो तीनों कोऑर्डिनेट लिख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास हो जाएगा हाफ, ठीक है, क्या कोऑर्डिनेट है, 0 0 1, ठीक, दूसरे हैं 3 रूट थ्री और 1, 3 माइनस रूट थ्री और 1। तो बच्चों हम क्या करें, इसको एक्सपेंड कर लेते हैं फर्स्ट रो के अबाउट। ठीक है भाई, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, हाफ, एक्सपेंड कर दिया किस रो के अबाउट, फर्स्ट रो। ठीक है, तो हमारा आ गया 3 माइनस माइनस रूट थ्री कितना हो जाएगा, माइनस का 3 रूट थ्री और दूसरा 3 रूट थ्री। ठीक है, इतनी बात। तो मॉडुलस है, एरिया कभी निगेटिव तो होता नहीं है, तो हाफ 2 टाइम्स 3 रूट थ्री, तो आपके पास एरिया कितना हो गया बच्चों, 3 रूट थ्री। ये हमारे पास हो गया, यानी कि ऑप्शन हो जाता है सी। कोई दिक्कत तो नहीं। चलो, कह रहा था area of face of the pyramid, हमारे पास कितने वो दिए हुए हैं ट्रायंगल, तो बच्चों 25 नंबर ऑफ स्मॉलर ट्रायंगल्स थे। ठीक है भाई, मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो आपके पास जो एरिया आ जाएगा बच्चों, एरिया हो जाएगा 25 इंटू थ्री रूट थ्री, तो टोटल एरिया हो गया 75 रूट थ्री, तो ऑप्शन हो गया सी। कोई दिक्कत नहीं इसमें। ओके, अब क्या था length of altitude of smaller equilateral triangle. ठीक है भाई, हमसे हाई एल्टीट्यूड है यानी कि उसकी लेंथ पूछी है, तो सबसे पहले आप क्या करो, इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड निकाल लो। एरिया आपके पास है ही, तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल बच्चों क्या होता है, तो एरिया ऑफ equilateral triangle, आपको पता ही है एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है बच्चों root three by four side square, ठीक है इतनी बात, ओके। तो root three by four side square, area कितना है बच्चों आपके पास, एरिया आपके पास है थ्री रूट थ्री, ठीक है। तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, तो साइड आ जाएगी बच्चों अंडर रूट ट्वेल्व, तो ट्वेल्व आपके पास हो जाएगा टू रूट थ्री। तो उसकी साइड कितनी आ गई, तो साइड आ गई हमारे पास टू रूट थ्री, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलो अब आपको पता ही है कि अगर हमारे पास साइड पता चल जाए किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल की, अगर मेरे पास साइड है तो एरिया भी पता है, तो हम उसका बहुत आसानी से क्या निकाल सकते हैं, एल्टीट्यूड की हाइट निकाल सकते हैं, लेंथ निकाल सकते हैं। ये, ये इसका बेस हो गया, ये इसकी हाइट हो गई, तो half base into height is equal to equilateral triangle का एरिया थ्री रूट थ्री। अभी बेस निकाला कितना आया, टू रूट थ्री। हाइट हमें बच्चों निकालनी है, बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, रूट थ्री से रूट थ्री, टू से टू, तो हाइट आ गई बच्चों आपके पास थ्री यूनिट। चलो हाइट भी निकल गई, देखते हैं ऑप्शन कौन सा था। तो ऑप्शन आपके पास है थ्री यूनिट्स, कोई दिक्कत तो नहीं। चलो अब करा if two four two six are the vertices of smaller equilateral triangle then the third vertex will lie on the line. ठीक है भाई, आपको पता है अभी फॉर्मूला लिखा था कि अगर ट्रायंगल का एरिया जीरो है, किसका बच्चों एरिया ऑफ ट्रायंगल हमारे पास था वन बाई टू, कितना होता है X one Y one one, X two Y two one. ध्यान रखना जब भी आपका एरिया जीरो होगा तो ध्यान रखना वो हमेशा एक लाइन पर लाई करते हैं, ठीक है ना। अभी फिलहाल तो हमें एरिया दिया हुआ है और एरिया की वैल्यू है plus minus three root three, modulus दोनों चीज़ें हो सकती हैं। ओके, तो कोऑर्डिनेट बच्चों कितने हैं, तो दो चार, दूसरे के कोऑर्डिनेट टू और सिक्स, और तीसरे कोऑर्डिनेट हमने बच्चों ले लिए एक्स वाई और वन। कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ तक, plus minus three root three, expand कर देते हैं इसको। चलो भाई फर्स्ट रो के अबाउट, तो सिक्स इंटू वन हो गया सिक्स और वाई इंटू वन हो गया दिस, तो ये आ गया two six minus y minus के फोर, टू माइनस के एक्स प्लस के one, two y minus six x is equal to plus minus three root three. ठीक है इतनी बात। चलो इसको इधर भेज देते हैं, पहले मल्टीप्लाई करते हैं, टू सिक्स ट्वेल्व माइनस के टू वाई माइनस के एट प्लस के फोर एक्स, ठीक है बच्चों, प्लस के टू वाई माइनस के six x is equal to plus minus six root three.
ट्वेल्व में से एट चले जाएंगे, बचेगा फोर, टू बाई से टू बाई कैंसिल, और ये हो जाएगा माइनस सिक्स हो गया माइनस के two x plus minus six root three. पूरे को दो से डिवाइड कर दो तो two minus x plus minus three root three, तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी two plus minus three root three. कोई दिक्कत तो नहीं आता, बहुत आसान था। चलो ऑप्शन देखते हैं कौन सा है। तो ऑप्शन आपके पास हो जाएगा, ये कह सकते हैं टू प्लस रूट थ्री, क्योंकि two plus minus root three दोनों वैल्यूज हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या कहता है, थ्री पॉइंट्स आपको गिवन है, तो थ्री पॉइंट्स आर, ठीक है भाई। सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं अपनी वैल्यू रख के, तीनों पॉइंट आपके पास गिवन है। एरिया ऑफ ट्रायंगल आपके पास क्या होता है बच्चों, अभी आपने फॉर्मूला लिखा कि area of triangle A B C क्या हो जाएगा, कोऑर्डिनेट आपके पास हैं A zero one, zero B one और तीसरे आपके पास वन वन। ठीक है भाई, एक्सपेंड करते हैं। हाफ कितना आएगा, ए बी माइनस वन, दूसरा हमारे पास जीरो ही हो जाएगा, प्लस वन, जीरो माइनस के बी, तो हमारे पास आ गया हाफ, ये आ जाएगा ए बी माइनस का ए माइनस का बी। और आपको कुछ गिवन है, क्या गिवन है उसे देखो, उसके बिना तो आप ये रहा one by A plus one by B is equal to one, ये आपके पास गिवन है। चलो भाई इसका यूज करते हैं। हमारे पास क्या दिया हुआ है, वन अपॉन ए और one upon B is equal to one. आप एलसीएम लोगे तो A plus B is equal to किसके आ गया, ए बी के। तो आप जहां पर ए बी है उसकी जगह बच्चों ये रख दो, तो देखो क्या आता है, half A plus B minus A minus B. Clear है इतनी बात? तो क्या आ गया, जीरो। और मैंने अभी ये बताया था कि जब कभी भी एरिया ऑफ ट्रायंगल जीरो आ जाए तो इसका मतलब है वो तीनों पॉइंट कोलिनियर हैं। क्या है बच्चों, पॉइंट कोलिनियर हैं। अब देखो वर्टेक्स ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल गलत हो गया, vertex of right angle triangle भी गलत है, पॉइंट हो गया आपका कोलिनियर। बहुत आसान सा था, बस आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल याद रखना है। ये होता है आपके पास हाफ determinant ऑफ तीनों कोऑर्डिनेट जो आपको गिवन दिए हुए हैं। ठीक है, मॉडुलस लगाना जरूर भूलना मत, कोई मत भूल जाना, क्योंकि हमारे पास एरिया ऑफ ट्रायंगल जो होता है वो क्या होता है, पॉजिटिव में होता है, इसलिए हम मॉड लगा देते हैं। जब उसको आप ओपन करोगे तो दोनों साइड में प्लस और माइनस दोनों वैल्यू आएंगी, कोई दिक्कत तो नहीं है। पैसेज बिल्कुल क्लियर हो गया होगा बच्चों। तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। Thank you.